आज विद्यार्थियों आप लोग के लिए एक नया पॉइंट उर्जा लेकर के हैं उर्जा किसे कहते हैं? पहले आप लोग को उर्जा का डिफिनिशन बता देते हैं उसके बाद इसके मात्रक ये कौन सा रासी है? इनके अन्य मात्रक भी बताएंगे इनके कौन कौन से परकार है? तोटल चीज आप लोग को बताया जाएगा सबसे पहले एनर्जी यानि उर्जा उर्जा किसे कहते हैं? तो उर्जा का सिंपल डिफिनिशन है बाबु कि कार्ज करने की चमता को उर्जा कहते हैं It means the capacity of doing work is called energy उसके बाद उर्जा का SI मात्रग जूल होता है यानि जो SI unit कार्ज का होता है वही SI unit उर्जा का भी होता है यानि इसका SI मात्रग क्या होगा? जूल होगा यानि उर्जा का भी SI मात्रग जूल होगा और उर्जा का सीजीस मातरग जो है अर्ग होता है उर्जा एक अदिसरासी है इसके बाद उर्जा के अन्य मातरग भी आप लोगो बताया जएगा जैसे उर्जा के अन्य मातरग मैं करता है वाट गंटा what hours एक वाट घंटा बराबर होता है एक जूल प्रती सेकें पूने च्छती सो सेकें यानि एक घंटा में हम जानते हैं कितने सेकें होते हैं च्छती सो सेकें और यहाँ एक वाट के भी बारे में जानते हैं कि एक वाट बराबर होता है एक जूल बटा एक सेकें सू इस वाट के अस्थान पर मूलिक दिए एक जूल प्रती सेकेंड आईंटों में घंटा के अस्थान पर चाथिशओ सेकंड जब इसको मल्टिफलाई करेंगे तो ये जाएगा चाथिशओ सेकंड से सेकंड कैंसील हो जाएगा और ताथ केबल बचेगा जूल अब इस श्च माहिने से बाई यो तीन अंक या जितने भी अंक के बाद दसमलो लगाते हैं पावर में उतना अंक लिखा जा सकता है इसलिए एक वाट घंटा बराबर जेगा तीन दसमलो छोगूने दस के पावर तीन जोल इसके बाद उर्जा के अनादर दूसरा मात रख है कीलो वाट एक किलो वाट घंटा बराबर जाएगा दसके पावर तीन वाट घंटा अब देखें यह दसके पावर तीन और उपर हम लोग एक वाट घंटा के मान निकाले हैं तीन दस हमलोग चौने दस के पूर तेन जूल इस भैलू को लाएंगे या लाग अप्रूट कर देंगे जैसे ही रख देंगे तो हम लोग जानते हैं कि यदि यह आधार सामान हो यानि नीशे का बेस इक्वल हो तो घात को आइट कर देते हैं जब आइट करेंगे तो यह 3.6 यानि यह जो वैलू होगा 3.6 इंटू आध थेरी और थेरी मिलके 6 यानि 10 to the power 6 एक किलो वाट घंटा एक वाल तो 3.6 इंटू 10 to the power 6 जूल अब देखें एक नोट भी बताये गया है इसका बीमिये सुत्र है यानि उर्जा का बीमिये सुत्र होगा m lk power 2 tk power minus 2 it means m in 1 l in 2 t in minus 2 होता एक इसका उर्जा का बीमिये सुत्र है थेंक्यू धने बाद